अस्सालाम अलेकुम भीयर्स आशार खीशवाई भालवाचे नासके एच्पी रे आरक्टी नोतुन लैप्टोट में हाजीर होलाम जेटी कामिंग सुन खुब तारा तरी आजबे एई लैप्टोट टी ते जावर आगे सुट्टू रिक्वेस्ट जारा चैनल टी देखसें त सास्क्राइब कोड़ेशें तारी कोनेक बेशी बेशी दोन बाद आर जारा सास्क्राइब कोरें नितारा सास्क्राइब भूलवेलना एलाप्टोट मोडेल होचे HPE-15S EQ-1118TU एटी ते AMD Ryzen 7 रोएचे जेटीर मोडेल होचे 4700U एई प्रोसेशोर टी ते कोरो होचे 8 एट एबों थ्रेट रोएचे 8 एबों कैश्मेमरी रोएचे 8 MB आर एखाने आपनारा बेज ट्लॉक स्पिल पावेन 2 GHz एबों मैक्स टर्बो हावे 4.10 GHz एबों एखान 7 NM बेजर प्रोसेशोर तो एटी किन्तु पावर्फुल प्रोसेशोर एटी गेमिम एबों हार्ड ओर्किंग प्रोसेशोर प्रोसेशोर ही शब एखाने आपना अनेक बेटर पावेन एखाने SSD ही पाशो बारो M.2 NVMe SSD थाक छे तो अब एखाने एक्स्टार कोनो SSD थाक छे न आप 2060T बासे RAM रोये छे एखाने एक्स्टा RAM स्लोट पावेन आपना चाहिले RAM बाढ़िये निते पारवेन एई लैप्टोप टी 32GB पोर्जोंत मैक्स टार्बो हबे RAM एखाने डिस्प्ले ही शाबे 15.6 Full HD TN डिस्प्ले रोये छे जेति रेजिलेशोन 1920 x 1080p एई डिस्प्ले किन्तु जखुन आपने चाला बेन तोखुन किन्तु प्रीमियाम आपना के मोले हबे लूक एर दिख थे के एबंग डिस्प्ले र क्वालिटी दिख दे किन्तु कुनों अंग्षे कौम नाई IPS चे और थात TN डिस्प्ले किन्तु और एक बेटर माने डिस्प्ले एखाने AMD RX ग्राफिक्स पावें जेती रैम जी हुतो आपना एट जी भी एट दुई जी भी पोर्जन तो आपना के सपोर्ट दिये थागबे तो जारा ग्राफिक्स एर काज कोरबें तादे जोनों किन्तु एटी एक ती दारून एक टी लैप्टोफ होते पारे एखाने बैक लिट की पोर्ट रोये छे जेती दी है किन्तो आपना रातेर बला बंदो कोरें लैप्टोफ टी पारें आपना एक आका काज कोरते पार भेल एखाने आपना एई लैप्टोफ टी आमी एक तो परमस्वत दिवाद कारा एट नीबेन जारा स्टूडेंट जारा आउट्सोर्सिंगे क वीडियो एडिटिंग को बेन, यूटूबिंग को बेन, एबंग CSE student, इंजिनियरिंग परेन, एबंग टुक टाग गेमेट जोन्नो किन्तु ए लैप्टोप ती आपनारा निते बारेन, सो एटी किन्तु अत्तान तो पावर्फुल एबंग आमियुमनो करी जे दारुन तो आखुन जेटी बोलबो जे एटीर बाजार मुल्लो कतो, एखाने बाजारे एटी आशार आगे एक्सपेक्ट करा होच्छे जे एटीर मुल्लो कतो होते पारे, सो एटीर मुल्लो धरा होए छे 65,000 टाका, आर आमादे चैनेल सास्काबर रापभेन, बराबर में तोई डि झालो